दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है oppo a11k और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में call forward kaise hataye सकते हैं। अगर आपकी कॉल डाइवर्ट हो रखी है दूसरे नंबर पे तो उसको कैसे हटाना है, तो चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको call forward हटाने के लिए चले जाना है डायल पैड पे और डायल पैड पे जाने के बाद टू डॉट पे क्लिक करेंगे और सेटिंग पे क्लिक करेंगे और इसके बाद स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको कैरियर कॉल सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करना है और इसके बाद call forwarding वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं when busy पे मैंने ये वाला नंबर डाल रखा है और ये नंबर आपको नहीं छेड़ना है, ये आपकी कंपनी का नंबर होता है जिससे आपको मैसेज रिसीव होता है जब आपका फ़ोन बंद होता है। तो, तो ये नंबर नहीं छेड़ेंगे, आप अपना नंबर यहाँ पे आप ऐसे क्लिक कर लेंगे और अगर आप दूसरा नंबर डालना चाहते हैं तो अपडेट पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे कट करके दूसरा नंबर डाल के अपडेट कर देंगे। अगर आपको हटाना है तो ऑफ पे क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नंबर यहाँ पे हट चुका है सक्सेसफुली। तो इस टाइप से आप यहाँ पे call forward हटा सकते हैं अपने मोबाइल से। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।